तो नवशकार दोस्तों स्वागत है आज की एक और नई वीडियो में यह गेंव आप देख सकते हैं लगबग कर तयार हो चुके हैं और किसान भाईयों अब हम इसकी कटाई का काम करेंगे जो कि आपको बताएंगे तो किसान भाईयों इसमें अमने सिर्फ दो बार यूरिया और फर्स्टम में इसमें परियों किया था जो कि आपको मालूम है मैं अपको अंदर जाके बताता हूं तो कुछ इस प्रकार से आप इसमें देख सकते हैं लगबग यह किसान भाईयों 20-25 दिन और खड़ा रहेगा क कहीं पर आप देख सकते हैं इसमें जो हमारी भासाम बोलते हैं भूरा चुकी है तो मैं आपको बता हूंगा कैसे क्या इसका रिजल्ट देखने को मिलता है इसकी कि कटाई हम हाथ सी करवाएंगे क्यों कि हमें अपने बस्वों के लिए जो सुकला होता है उसकी ज़ुरत है किसान भाई अभी तक इसमें गिला है आप देख सकते हैं लास्ट पानी हमने दिया ता लगबग बिस एक दिन के आसपास हो चुका है उसके बाद लसुन में चला दीती मोठा तो किसान भाई अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को कमेंट करके बताएए कि आपको किस प्रकार से वीडियो और हम दे सकते हैं तो तुचिज यही था आज का तोपिक किसान भाई एक में ने लसुन में जो इस्प्रे किया था उसकी भी वीडियो बनाई हो ही है जो कि थिपसे का इस्प्रे हमने किया था तो उसमें क्या हुआ किसान भाई हो काफी ज्यादा मात्रा में थिपसे का अटे कुछ लसून की पसल में हमारे हो चुका था तो हमने वह दो बीगे में लगभग 12 रुपे की बनी थी हमारी तो उसका रिजल्ट हमें काफी अच्छा देखनों को मिल रहा है मैं अभी दो चार दिनों रुक के रु दोवाई जो की आपको कैसे क्या मिला ना है सब कुछ डाल रखा है तो आप वह इस पर जरूर कीजिए तो किसान भाई वीडियो पसंद आ रहे तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सुस्क्राइब कीजिए मिलते हैं सी किसी नेक्स्ट वीडियो में तो तन्यबाद जू दोवाई का जरूरी स्परे कीजिए मुझे मालूम है कि अच्छा रिजल्ट आपको देगी और उसकी वीडियो में पासा दिन में बनाऊंगो तन्यवा जूले रहे